Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर देखिए Raul Pazos हैं, ये वन इकोसिस्टम के बड़े खास लीडर हैं। तो इन्होंने एक पोस्ट डाली है, three bankrupted in USA. US में तीन लोग बैंकरप्ट हो गए हैं और इनकी जो 400 बिलियन का एसेट है वो डूब गया है। यहाँ पर ये बात है। ठीक है, आगे कह रहे हैं गवर्नमेंट रेस्क्यू, तो सरकार ने रेस्क्यू किया है with state funds, state fund के साथ in the first economy. What audacity are those who say crypto currencies are high risk corruption. तो यहाँ पर ये कहने का मतलब है कि तीन लोग हैं, इनके जो है Cryptocurrency में 400 बिलियन जो एसेट है वो लॉस हो गया था। तो यूएस की जो गवर्नमेंट है, यूएसए गवर्नमेंट जो है, उसने इसको रिकवर करने में इनकी हेल्प की है। यानी कि यूएसए गवर्नमेंट ने, जो दुनिया की पहली इकोनॉमी है, उसने तीन बैंकरप्ट लोगों का 400 बिलियन एसेट जो है वो रिकवर करने में। अब देखिए Cryptocurrency को कहते, क्या कहते हैं कि भाई डिसेंट्रलाइज Cryptocurrency है और यहाँ पर कोई किसी इसमें कोई रोकथाम नहीं कर सकता, कोई इसको पकड़ नहीं सकता, कोई कैप्चर नहीं कर सकता, या क्रिप्टो में आप लेन देन करो तो उसमें किसी को कोई कुछ पता नहीं चलता। तो इस तरीके से बातें आती हैं। लेकिन अब गवर्नमेंट ने इस पर भी कंट्रोल करने की कोशिश कर ली है, प्लानिंग सारी तैयार हो चुकी है। उसी से रिलेटेड हमारे इंडिया में आ, भी जो है रूल कल बन गया है, तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए पूरा फुल इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है जी न्यूज़ की वेबसाइट। जी न्यूज़ की, जी न्यूज़ पर जो डीएनए एनालिसिस होता है वहाँ पर देखिए ये लाइव न्यूज़ है। और यहाँ पर है Cryptocurrency में अवैध लेन देन अब पकड़ा जाएगा। यहाँ पर देखिए Cryptocurrency में अवैध लेन देन अब पकड़ा जाएगा। यानी कि पहले क्या होता था ना, पहले कुछ किसी को पता नहीं चलता था कोई कि डिसेंट्रलाइज है, कोई उसे ट्रैक नहीं कर सकता, कंट्रोल नहीं कर सकता। लेकिन अब ऐसा नहीं रहा, अब सभी अवैध जो लेन देन है वो पकड़े जाएंगे। उसी से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ्स मैं आपको दिखाऊंगा। मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत आई Cryptocurrency. तो Cryptocurrency को अब मनी लॉन्ड्रिंग वाले कानून के तहत आ, मतलब Cryptocurrency जैसे पहले था क्या कि Cryptocurrency पर कोई कानून नहीं था, केवल रेगुलेट किया गया, मतलब केवल टैक्स के दायरे में लाया गया था। लेकिन अब Cryptocurrency को मनी लॉन्ड्रिंग लॉ के अंतर्गत आ गई है Cryptocurrency. अब यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट लगेगा Cryptocurrency पर। अब देखिए क्रिप्टो क्राइम पर लगाम लगाने का कानून लागू हो चुका है और ये मैं आपको पूरा गजट पत्र दिखाऊंगा यहाँ पर। तो देखिए ये है भारत का राजपत्र, द गजट ऑफ इंडिया। तो भारत के कानून व्यवस्था में अब Cryptocurrency को शामिल कर लिया गया है और इसको जो है मनी लॉन्ड्रिंग के मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर लाया गया है। यानी कि अगर आप Cryptocurrency का लेन देन करते हैं बड़ी मात्रा में तो वो मनी लॉन्ड्रिंग समझा जाएगा। अगर आप एक बड़ा अमाउंट Cryptocurrency का ट्रांसफ़र करते हैं, अगर आप एक बड़ा अमाउंट Cryptocurrency का रिसीव करते हैं, आप बिटकॉइन को इथीरियम में, इथीरियम को बिटकॉइन में, यानी कि वर्चुअल करेंसी को एक दूसरे में ट्रांजैक्शन करते हैं, या फिर आप वर्चुअल से फिएट, फिएट से वर्चुअल में भी अगर कन्वर्ट करते हैं तो वो भी मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर ही आएगा। ऐसा रूल भारत में बना है। अब देखिए इसके पीछे और एक मैं आपको रीज़न दिखा देता हूँ, ये पूरा डिटेल में देखेंगे हम। तो ये देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है exchange between virtual asset and fiat currency, यानी कि जैसे आप बीटीसी का अगर बीटीसी का फिएट में आईएनआर में अगर कन्वर्ट कन्वर्जन करेंगे तो ये मनी लॉन्ड्रिंग माना जाएगा एक लिमिट से ज़्यादा। अगर जैसे अगर आप करेंगे वन, वन भी एक क्रिप्टो है, अगर आप वन को भी आईएनआर में कन्वर्ट करेंगे और एक लिमिट से ज़्यादा करेंगे तो ये भी एक उसके अंदर आएगा, क्योंकि वन एक क्रिप्टो है और वन को आप आईएनआर में कन्वर्ट कर रहे हैं और बड़े अमाउंट में अगर कर रहे हैं तो ये भी मनी लॉन्ड्रिंग माना जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर है वन फॉर्म, एक फॉर्म से अदर फॉर्म में अगर आप बीटीसी से बीटीसी से ईटीएच में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये भी मनी लॉन्ड्रिंग के एक्ट के अंदर आएगा। यहाँ पर कुछ लिमिटेशन रहेंगी कि इतने से इतने अमाउंट तक कर सकते हैं। बाकी देखिए safe keeping and administration of virtual digital asset, अगर आप सेफ कीपिंग या एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं वर्चुअल डिजिटल डिजिटल एसेट का, या instruments enabling control over virtual digital asset अगर आप रख रहे हैं, यानी कि आप अगर बीटीसी या फिर दूसरी Cryptocurrency को होल्ड कर रहे हैं तो वो भी एक मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आता है। साथ ही साथ आप Cryptocurrency से रिलेटेड इक्विपमेंट रखते हैं, जैसे आप ग्राफिक्स कार्ड रखते हैं, हाईली हाई एक्सपेंसिव माइनिंग के जो इक्विपमेंट हैं, या फिर आप माइनिंग रिग अगर रख रहे हैं अपने पास, माइनिंग रिग अगर आपके पास हैं तो ये भी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट का उल्लंघन होगा और आप पर कार्रवाई की जा सकती है। Participation and providing financial service related to issuer, तो Cryptocurrency इशू करने से रिलेटेड आप अगर फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो ये भी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आता है और आपको इसके लिए सतर्क होने की अब ज़रूरत है। अभी देखिए मैं यहाँ पर और एक चीज़ दिखा देता हूँ। तो ये रहा क्रिप्टो में अवैध लेन देन अब पकड़ा जाएगा। अवैध लेन देन अगर आप करते हैं बिना किसी प्रूफ के, Cryptocurrency अगर आप होल्ड भी कर रहे हैं तो इसके लिए भी कानून है, होल्ड करना मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर आ गया है। अब देखिए यहाँ पर भारत का राजपत्र ये रहा है मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत आई क्रिप्टो, और यहाँ पर ये जो रूल है वो अभी मैं हिंदी में दिखाता हूँ कि हिंदी में इनका मतलब क्या है। तो Cryptocurrency और मुद्रा करेंसी के बीच लेन देन अगर आप करेंगे, यानी कि अगर आप बिटकॉइन या इथीरियम को अगर आईएनआर में कन्वर्ट करेंगे तो ये मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आता है और सरकार की इस पर नज़र रहेगी। आपको कभी भी यहाँ से ईडी के द्वारा नोटिस आ सकता है कि आप ये क्या कर रहे हैं। दूसरा देखिए यहाँ पर ये है Cryptocurrency का रुपए में या रुपए का Cryptocurrency में बदलना सरकार की नज़र में है। जैसा कि हमने पहले बताया था, अगर आप बिटकॉइन को बिटकॉइन को आईएनआर में, आईएनआर को बिटकॉइन में अगर कन्वर्ट कर रहे हैं, या फिर वन कॉइन को अगर क्रिप्टो में, वन कॉइन को फिएट करेंसी में कन्वर्ट कर रहे हैं, या फिर अगर आप वन को या फिर आप बिटकॉइन को यूएसडीटी में या फिर अपने भारतीय की करेंसी को या दूसरे किसी भी देश की करेंसी को अगर क्रिप्टो में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर सरकार की नज़र आप पर है और सारा रिकॉर्ड आपका है। अभी आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या था, तो दूसरा पॉइंट कह रहे हैं दो अलग अलग Cryptocurrency के बीच अगर आप लेन देन कर रहे हैं, जैसे बिटकॉइन और यूएसडीटी या फिर बिटकॉइन इथीरियम, इनमें अगर कर रहे हैं तो भी मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट आपके ऊपर लग सकता है अगर आप एक लिमिट से ज़्यादा करते हैं और आपके पास उसका प्रॉपर रिकॉर्ड नहीं है तो। अब देखिए यहाँ पर बिटकॉइन का इथीरियम में एक्सचेंज करना भी, ये भी मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर अब आ गया है। तीसरा यहाँ Cryptocurrency को ट्रांसफ़र करना। अब ऐसा होता है ना कि यूएसडीटी ट्रांसफ़र कर दिया आप किसी को भी, कहीं से आया कहीं को ट्रांसफ़र कर दिया, तो अगर आप Cryptocurrency को ट्रांसफ़र करते हैं अपने वैलेट से कहीं बाहर विदेश में या विदेश से अपने पास मंगाते हैं तो ये भी सरकार की नज़र में है और क्रिप्टो क्रिमिनल्स की अब इसमें बिल्कुल भी खैर नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको क्रिप्टो को कन्वर्ट तो करना ही पड़ेगा और जब आप करेंगे तभी आप पकड़े जाएंगे। आगे की बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पर देखिए Cryptocurrency virtual digital asset पर नियंत्रण रखने वाली उपकरणों के रख रखाव और प्रशासन। तो ऐसा करते हैं ना कुछ लोग माइनिंग पे लगा देते हैं कि माइनिंग रिग, बड़े बड़े कंप्यूटर ग्राफिक्स कार्ड लगा देते हैं, माइनिंग हो रही धड़ाधड़ बिटकॉइन छप रहे हैं, तो इस पर भी अब सरकार ने मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट लगा दिया है। अगर आप Cryptocurrency की माइनिंग भी कर रहे हैं तो आप कानून के दायरे में हैं और आपके पास जो है यहाँ से कभी भी नोटिस आ सकता है। पांचवा है Cryptocurrency की बिक्री से जुड़ा वित्तीय सेवाओं को प्रदान करने वाला करने वाले भागीदारी, यानी कि अगर आप Cryptocurrency <clears throat> से जुड़ी सेवा अगर दे रहे हैं तो उसमें भी आपको आप सरकार की नज़र पर हैं। आप पेमेंट अगर क्रिप्टो में ले रहे हैं तो ये भारतीय सरकार के रूल के अगेंस्ट अब हो रहा है। ऐसा करते हैं ना कुछ लोग कि हम काम कर रहे हैं, सर्विस कर रहे हैं, पेमेंट बिटकॉइन में ले रहे हैं, तो ये भी अब गलत होने वाला है। अब आगे हम देखेंगे कि अवैध लेन देन कितना कर कितने परसेंट हो रहा है। तो Cryptocurrency के जरिए वित्तीय गड़बड़ी पर ईडी की नज़र अब रहेगी, जैसा हमने पहले बताया था। ईडी जो है अब आप पर कभी भी आपको नोटिस दे सकती है अगर आप किसी भी Cryptocurrency का, चाहे वो बीटीसी हो, ईटीएच हो या फिर वन भी हो, तो अगर आप इसका भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो आप पर कभी भी ईडी की नज़र आ सकती है। आप इस बात से बिल्कुल तैयार रहें इस चीज़ के लिए कि अगर आप क्रिप्टो में कुछ भी लेन देन करते हैं तो आपके सामने बड़ी दिक्कत होने वाली है। ईडी जो है सभी मामलों की इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। आप क्रिप्टो से रिलेटेड आपको ईडी नोटिस कभी भी दे सकती है। अगर आप फंड का हेरफेर कर रहे हैं तो आपको सतर्क होने की ज़रूरत है। Cryptocurrency पर नकेल कसने की तैयारी पूरी तरीके से हो चुकी है। कस्टमर की अकाउंट डिटेल ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को वेरीफाई करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप अपने अकाउंट में फंड डिपॉजिट कर रहे हैं और उसे कहीं भी ट्रांसफ़र करते चले जा रहे हैं, तो ये भी जो है Cryptocurrency पर नकेल कसने की पूरी तैयारी है। ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को भी वेरीफाई किया जा सकता है, तो आप ध्यान रखिए इन चीज़ों का। क्रिप्टो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म पर ग्राहकों की केवाईसी जरूरी हो गई है। संदिग्ध लेन देन की जानकारी आपको एफआईयू एक संस्था है उसको देनी पड़ेगी। अगर कोई भी संदिग्ध लेन देन होता है तो आप एफआईयू को इसकी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। अब देखिए हम ये देखेंगे कि किस Cryptocurrency पर कितना आ, कितने अवैध लेन देन होते हैं वो सारी अब चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। और देखिए एक और यहाँ पर इन्फो एक स्लाइड आई, इसमें यह है बैंक, वित्तीय संस्थान, रियल एस्टेट और jewellery sector, casino reporting unit, ये सभी इसके अंदर हैं। बैंक भी इसके अंदर है, अगर आप फाइनेंशियल सर्विस देते हैं तो फाइनेंशियल संस्थान भी हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, रियल एस्टेट भी क्रिप्टो के अंदर आ रहे हैं, ज्वेलरी सेक्टर भी पूरा कवर हो गया। ये जो गोल्ड वगैरह कर रहे हैं ना डिलीवर, तो आप तैयार रहना, गोल्ड जितने भी लोग डिलीवर कर रहे हैं डील सेकर पर या फिर दूसरे तरीक़ों से, तो आपको पूरा रिकॉर्ड रखना ज़रूरी है। कसिनो से रिलेटेड और रिपोर्टिंग यूनिट जो है सब Cryptocurrency ईडी के अंदर है, इन पर कभी भी कार्रवाई हो सकती है। आगे देखते हैं, बिटकॉइन में 19% अवैध लेन देन होता है। तो बिटकॉइन जैसी बड़ी क्रिप्टो में भी 19%, 19% जो है यहाँ पर अवैध लेन देन देखा गया है। इथीरियम की अगर बात करें तो यहाँ पर तिरसठ परसेंट अवैध लेन देन होता है। अवैध मतलब बिना किसी रिकॉर्ड का होता है, जो बिना इनवॉइस के रहता है, तो वो इथीरियम में 63% है। अगर अब हम देखें कि स्टेबल कॉइन जैसे यूएसडीटी है, इस टाइप के कॉइन यूएसडीटी, यूएसडी कॉइन या फिर दूसरे जो स्टेबल कॉइन हैं उनमें जो है वो सत्तावन परसेंट तक अवैध लेन देन होता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि स्टेबल कॉइन में स्टेबल कॉइन में फंड सेफ रहता है, तो यहाँ पर भी देखिए ये भी सरकार की नज़र में रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सत्तावन परसेंट अवैध लेन देन होता है। अगर हम आगे देखें तो अल्ट कॉइन जो है, अल्ट कॉइन जितने भी हैं, जैसे बिटकॉइन एक कॉइन है, बाकी सब अल्ट कॉइन है, तो अल्ट कॉइन में लगभग तिरसठ परसेंट लेन देन गैर कानूनी तरीके से किया जाता है, जो कि जैसे किसी की किसी का सर्वर हैक कर लिया, उससे बिटकॉइन में पेमेंट ले लिया, या फिर इस तरीके के जो काम हैं हैकिंग, स्मगलिंग, ये सब बिटकॉइन और दूसरी Cryptocurrency से इतना हो रहा है। यहाँ पर बिटकॉइन 19% है, बाकी सब इथीरियम, अल्ट कॉइन और स्टेबल कॉइन ये सब 50% से ऊपर ही है, कोई 60%, 67% और 73%। तो यही था इन्फॉर्मेशन। अगर आप Cryptocurrency का फंड इधर उधर ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको अब सतर्क होने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर सरकार इसको पूरा कंट्रोल करेगी, क्योंकि Cryptocurrency अभी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आ गई है। अगर आप Cryptocurrency को होल्ड करते हैं, अगर आप Cryptocurrency को होल्ड कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं, या फिर माइनिंग से रिलेटेड इक्विपमेंट आपके पास है, या फिर अगर आपके पास Cryptocurrency माइनिंग से रिलेटेड इक्विपमेंट है, या फिर Cryptocurrency में लेन देन कर रहे हैं, ट्रांजैक्शन अगर आप कर रहे हैं या फिर ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रूफ के साथ, अपनी डॉक्यूमेंटेशन के साथ इस काम को करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ आप पर ईडी का नोटिस कभी भी आ सकता है। तो यही थी इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.